नमस्कार दोस्तों आज एससी मतलब Supreme Court ने जो EWS आरक्षण है उसका कोटा तीन बाय दो मेजॉरिटी से ले लिया है। मतलब जो भी पहले आरक्षण था उसको, उसमें पचास परसेंट का कैप था, उसको बढ़ा के सिक्सटी परसेंट कर दिया है और उसमें से वो जो दस परसेंट बढ़ गया है वो इकोनो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए दिया गया है। तो अब ये मुद्दा उठेगा कि जो पहले से पचास परसेंट है उसमें इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन उसके लिए ही आरक्षण रहेगा या उसमें जो करोड़पति लोग हैं S C S T O B C के, उनको भी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन में डाला जाएगा, ऐसा कुछ हो सकता है तो होना चाहिए। जो main chief chief justice of India है वो से C J I U U Lalit, उन्होंने तो इस फैसले के विरुद्ध में अपना फैसला दिया है और दूसरे एक जज ने दिया है, लेकिन दूसरे तीन लोगों ने, तीन जज ने इसके आ, मतलब सपोर्ट में फैसला दिया है, इसलिए तीन दो से फैसला हो गया है। इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन का जो आरक्षण है वो अभी दस परसेंट लागू हो जाएगा। महाराष्ट्र में भी इसका असर चालू हो जाएगा अब। तो दोस्तों अभी ऐसा है कि अगर उस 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 बचे हुए पचास परसेंट में, मतलब जो चालीस परसेंट बचेगा अभी, उस चालीस परसेंट में कितने लोग आते हैं जो कवर होते हैं जनरल कैटेगरी में और उनकी पॉपुलेशन कितनी है पूरे देश में, वो भी देखना पड़ेगा। अभी जो पहले से सर्वे आते थे उसमें लगभग S C S T O B C को मिला के लगभग सेवेंटी परसेंट पॉपुलेशन कवर हो जाती थी और S C S T O B C का जो आरक्षण है वो फिफ्टी परसेंट ही है। तो जो बाकी बचे मतलब सिक्सटी और सेवेंटी, सत्तर percent S C S T O B C मिला के है, जो अगर वो बीस परसेंट बच जाते हैं तो मतलब जो बचे हुए जो थर्टी परसेंट लोग हैं उनके लिए ये फिफ्टी परसेंट आरक्षण कैसे हो, लागू हो सकता है, ये एक मुद्दा है। मतलब जनरल कैटेगरी में जो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन है वो दस परसेंट और जनरल कैटेगरी के लिए और चालीस परसेंट ऐसा मामला बनेगा। मतलब जो जो उसमें वो जो पॉपुलेशन है जनरल कैटेगरी की वो कितनी है और S C S T O B C की जो पॉपुलेशन है वो कितनी है, वो सेवेंटी या सेवेंटी फाइव परसेंट पॉपुलेशन को फिफ्टी परसेंट में भी डाला गया है। और ये जो बची हुई पच्चीस या तीस परसेंट पॉपुलेशन है जनरल कैटेगरी की, उनके लिए पन्नास परसेंट, फिफ्टी परसेंट आरक्षण कैसे है? तो ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है। इससे बहुत समाज में दूरी बढ़ सकती है। इकोनॉमिक वीकर सेक्शन ठीक है, आपने लागू कर दिया, Supreme Court ने भी उसको लागू कर दिया, तो उस पर Supreme Court के विरुद्ध कोई नहीं जा सकता। पर ये दो पॉइंट बहुत महत्वपूर्ण है, इसके इसमें कुछ तो अमेंडमेंट करना पड़ेगा। और जो S C S T O B C का जो फिफ्टी परसेंट का आरक्षण है, उसमें भी जो करोड़पति लोग हैं, समझा सपोज एस सी का कोई आदमी है जो करोड़पति है, तो वो क्या करता है, वो भी आरक्षण में जो अपना कोटा लेता है, जो सच में जिसको ज़रूरत है, जो गरीब है, आम आदमी है, तो उसकी वो सीट खा जाता है। ऐसा प्रॉब्लम है। वो एस सी में भी वैसा ही होता है, एस टी में भी वैसा होता है, ओ बी सी में भी वैसा ही होता है। तो इसके ऊपर भी सरकार को कोई काम करना पड़ेगा। और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन जो है तो उस उस वो भी एस सी एस टी में लागू करना पड़ेगा, ओ बी सी में भी, तभी जो सरकार का जो मेन मकसद है या बाबा साहब डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर का भी जो मकसद था आरक्षण का, वो लागू हो जाएगा। नहीं तो अभी क्या हो रहा है, अगर एस सी के लिए किसी जगह पच्चीस जगह निकलती है तो जो बड़े बड़े करोड़पति लोग होते हैं या लखपति लोग होते हैं, उनके ही बच्चे कोचिंग क्लास लगाते हैं, उनके ही बच्चे बड़े बड़े मार्क्स लाते हैं नब्बे परसेंट, और वही उसमें फिट हो जाते हैं। तो जो गरीब का बच्चा है सत्तर परसेंट लाने वाला, जो मकसद है, जो इकोनॉमिकली वीकर है, एस सी में भी, एस टी में भी, ओ बी सी में, वो उसकी सीट खा जाता है। क्योंकि वो जो मतलब जो लखपति करोड़पति बने, उन्होंने पहले ये रिजर्वेशन का लाभ लिया हुआ है पहले ही, फिर वो वापिस उसका बच्चा जो करोड़पति लखपति हो गया आरक्षण का लाभ लेके, तो उसका बच्चा फिर से फिर से वही रिजर्वेशन का लाभ ले रहा है। और जो सच में वो अभी भी गरीब है लोग, इकोनॉमिकली या गरीब है, तो वो वो छूट जा रहा है, पीछे छूट जा रहा है। इसलिए ये ये सबसे बड़ा मुद्दा मेरे को लग, मुझे लगता है। तो इस पर भी सरकार ने विचार करना चाहिए। धन्यवाद दोस्तों।